Chapter 3, standing health committee composition, duties and function. अच्छा, जो हेल्थ कमेटी बनेगी इस पॉलिसी के तहत चैप्टर 3 के मुताबिक स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी, उसकी कंपोजिशन क्या होंगी, ड्यूटीज़ क्या होंगी और फंक्शंस क्या होंगे। कंपोजिशंस में होगी हर हेड ऑफिस में और एंड रीजनल या जोनल ऑफिस में जो है स्टैंडिंग हेल्थ कमेटियाँ होंगी। इसकी जो कंपोजिशन होगी, ठीक है, स्टैंडिंग का है हेड ऑफिस में या रीजनल ऑफिस में, ठीक है, स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी जो है। अच्छा जी, इसकी following shall be composition of the standing, अच्छा फॉलोइंग ये, ये होंगी स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी जो हेड ऑफिस में होगी, उसमें एक डीआईजी हेडक्वार्टर होगा जो उसका चेयरमैन होगा, एआईजी एस्टेब्लिशमेंट उसका मेंबर होगा, डायरेक्टर है उसका मेंबर होगा, chief medical officer member technical होगा या सेक्रेटरी भी कहा जा सकता है। एक स्टैंडिंग जो कि हेड ऑफिस में होगी। एक स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी होगी रीजनल ऑफिस में, जिसका डीआईजी रिस्पेक्टिव जो है वहाँ का जो होगा डीआईजी वो चेयरमैन होगा, एसएसपी मेंबर होगा और रीजनल मेडिकल ऑफिसर भी उसका मेंबर होगा। अच्छा, एक रीजनल ऑफिस में बनी है standing committee, standing health committee, एक हेड ऑफिस में बनी है स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी। जो हेड ऑफिस में बनी है उसका डीआईजी हेडक्वार्टर है, ठीक है जी, और एआईजी एस्टेब्लिशमेंट है, डायरेक्टर है उसका मेंबर ये, और चीफ मेडिकल उसका सेक्रेटरी भी और मेंबर टेक्निकल भी है। और जो रीजनल ऑफिस में बन रही है, जो रीजनल ऑफिस में जो उसका डीआईजी रिस्पेक्टिव वहाँ का जो डीआईजी होगा वो चेयरमैन होगा, एक एसएसपी का एक आरएम होगा। अच्छा, इनकी ड्यूटीज़ क्या होंगी स्टैंडिंग हेल्थ कमेटीज़ की? आ, कंसिडर, ये एप्लीकेशंस को कंसीडर करेंगे हॉस्पिटल्स को, क्लिनिक्स को, लेबॉर्ट्रीज़ को, डॉक्टर्स को, स्पेशलिस्ट को, डेंटिस्ट को, फॉर इंक्लूजन के उनको इसमें शामिल करना है, otherwise in the N H and M P panel जो बन रहा है उसके अंदर डॉक्टर्स को, हॉस्पिटल, क्लिनिक्स, लेबॉर्ट्री उनको शामिल करना है, किस किस को करना है किसको नहीं करना, ये सारे ये तय करेंगे ये स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी। अच्छा, ये कंसिडरेशन, कंसल्टेशन चार्जेस डिमांड, जो स्पेशलिस्ट होते हैं डिज़ायर ऑफ बीइंग इंक्लूडेड, अच्छा स्पेशलिस्ट जो होते हैं जो एन एच एंड एम के पैनल में आना चाहते हैं उनके जो चार्जेस होंगे उसकी कंसल्टेशन वो भी सारे ये तय करेंगे जी, ये स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी इसको डील करिए। जो रेट्स हैं, चार्जेस हैं हॉस्पिटल्स के, जो सारे प्रोसीजर हर चीज़ के, वो भी स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी, जो टेस्ट होंगे, जैसे ट्रीटमेंट है, ऑपरेशन, जो प्रोसीजर है, सर्जरी है, जो पेशेंट्स की पीरियोडिकल एनहांसमेंट ऑफ रेट्स जो, जो, जो जिस जिस तरह से बढ़ते जाएंगे वो सारे के सारे उनके रेट्स एंड चार्जेस जो प्रपोज होते हैं hospital, clinics, laboratories, test, treatment, operations, procedures, patients के ट्रीटमेंट ऑफ पेशेंट, वो सब ये स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी कंसीडर की कंप्लेंट्स जो होंगी ना उनको भी डील करेगी, भले वो हॉस्पिटल्स की हो, क्लिनिक्स की हो, लेबॉर्ट्रीज़ की हो, डॉक्टर्स की हो, डेंटिस्ट की हो, ठीक है। Standing health committee head office shall finalise the, अच्छा वो फ-, वही फाइनलाइज करेगी terms and condition of enlist, जो डॉक्टर्स क्लिनिक हॉस्पिटल्स के जो पैनल पे आएंगे उसकी जो टर्म्स और कंडीशन जो फाइनलाइज करेगी वो स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी फाइनलाइज करेगी। अच्छा, जो सीएमए होगा, चीफ मेडिकल ऑफिसर जो होगा, वो फिजिकली जो वो इंस्पेक्शन करेगा हॉस्पिटल्स की, क्लिनिक्स की ही, ठीक है, आ, और अप्रूवल के लिए standing health committee to the of the head office वो उसके सामने वो रखेगा अप्रूवल के लिए हेड ऑफिस। अच्छा, अच्छा वही रिव्यू करेगा, ये रिव्यू करेगी स्टैंडिंग कमेटी, ठीक है। फिस्कल एम्प्लॉयमेंट जो साल की होती है थ्री इयर्स की, या इनकॉर्पोरेट चेंजेस जो करनी है, technical advance and president price hike और जितनी भी चेंजेस हैं वो भी अगर इंक्लूड करनी है या कम करनी है ज़्यादा करनी है, वो भी यही स्टैंडिंग हेल्थ स्टैंडिंग कमेटी ही करेगी ये। अच्छा जी, standing health committee for regional office shall recommend, वो रिकमेंड भी करेगी doctors clinic hospital standing health committee of the head office for approval के लिए भी ना, ठीक है जी। अच्छा, स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी जो रीजनल ऑफिस की होगी वो अप्रूवल के लिए कमेटी ऑफ हेड ऑफिस जो standing health committee of head office की है उसको भेजेगी। रीजनल की कमेटी हेल्थ की वो हेड ऑफिस की जो कमेटी है उसको अप्रूवल के लिए भेजेगी। Consider any issue which need special, और कोई सा भी इशू जो स्पेशल अटेंशन का होगा उसको भी कंसीडर करने की इसमें एक प्रोविज़न दिया गया है। Frequency of change in rate shall not be before three. अच्छा, जो रेट्स चेंज होते हैं वो तीन साल से पहले इसकी फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज करेंगे बार बार ना, तीन साल का, हाँ, जो जब भी बनेगी तो तीन साल, वो तीन साल तक रहेगा, उसके बाद अगला तीन, अगले तीन साल का इस तरह करेंगे। अच्छा, जितनी भी कंप्लेन्स होंगी हॉस्पिटल्स की, क्लिनिक्स की, लेबोरेटरी डॉक्टर, वो ए आई जी इस्टेब्लिशमेंट वहाँ लॉन्च की जाएंगी। Who shall place these before chair. अच्छा, वो सारी कंप्लेन जो है ए आई जी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो स्टैंडिंग हेल्थ कमेटी का जो चेयरमैन है उसके सामने रखेगा। वो एग्जामिन करेंगे कंप्लेन्स को, फाइंडिंग्स को, रिकमेंडेशंस को, कंटिन्यूएशन या अरेंजमेंट ऑफ और अदरवाइज, ठीक है। Fresh applicant shall then be given a chance to fill the positions vacated. अच्छा, अगर वो देखते हैं उसके फिर नई पोजीशंस को फिर नए लोगों को निकाला जाएगा या रखा जाएगा, ये सारा प्रोसीजर दिया हुआ है। Guidelines for functioning of the standing health committee. अच्छा, ये गाइडलाइंस दी है कि किस तरह से हेल्थ कमेटी अपने फंक्शन करेगी। Following are the some guidelines. अच्छा, ये सारे जो है हम्म, ये गाइडलाइंस दी हुई है। अच्छा, उसमें पैनल हॉस्पिटल को किस तरह सेलेक्ट करना है, कम से कम 25 बेड का होना चाहिए, उसमें लेबर रूम, ऑपरेशन थिएटर होना चाहिए, एक्सरे, ईसीजी, अल्ट्रासाउंड होना चाहिए, ये मिनिमम उन्होंने स्टैंडर्ड, ये ब्लड और यूरिन के टेस्ट होने चाहिए, consultants medical, surgical, eye, ENT, gynaecology, psychiatrist, ये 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 उन्होंने मिनिमम जो है चीज़ें लिखी हुई हैं कि ये ये तो होना चाहिए, इससे ज़्यादा हो तो और भी अच्छी बात है। ये सिलेक्शन ऑफ पैनल हॉस्पिटल में ये ये रिक्वायरमेंट रखी हुई है। इसी तरह सिलेक्शन ऑफ पैनल स्पेशलिस्ट के लिए भी उन्होंने रखी हुई है। Normally the consultant specialist on the panel of an approved hospital shall be deemed to be on the NHA panel and each of the Islamabad, Lahore, Peshawar, Karachi, ये बिग सिटीज़ को उन्होंने इंक्लूड किया हुआ है। अच्छा, क्लिनिक्स को डिलीशन निकालना या का भी वो पूरा दिया हुआ है, वॉलंटरी डिलीशन और कंपलसरी डिलीशन।
ठीक है। अच्छा जी, ये सारा प्रोसीजर दिया। अच्छा, अब आ जाए चैप्टर फोर के अंदर। चैप्टर फोर जो है मेडिकल अटेंडेंस फैसिलिटीज़ है। आ, अच्छा, इसमें कौन कौन सी फैसिलिटीज़ हैं जी? एक जनरल फैसिलिटीज़ हैं, रेफरल सिस्टम है, ठीक है, आउटडोर मेडिकल अटेंडेंस है, इंडोर मेडिकल अटेंडेंस है, सैंक्शन पावर्स हैं। अच्छा जी, ये सारा कुछ दिया। देखिए मतलब जनरल जो वहाँ पर ट्रीटमेंट होगी, जनरल ट्रीटमेंट, उसके पैसे भी for delivery case are performed away from headquarter of the employee, claims of only rupees ten thousand shall be accepted for normal delivery and twenty thousand for caesar surgery दिया। ये सारे पैसे भी दिए हुए और तरीक़ेकार भी। Such claim shall be commit by copies of authorised birth certificate, history sheet, ये सारा का सारा वो पूरा एक प्रोसीजर भी दिया हुआ है। अगर रेफ़र करा के कहीं और जाते हैं उसका भी सारा प्रोसीजर दिया हुआ है। आउटडोर मेडिकल पेशेंट मतलब आए, चेक कराया, वापस चले गए, ठीक है। ये इंडोर पेशेंट ट्रीटमेंट जो है उसका भी, ये सैंक्शन पावर्स भी दिया हुआ है। अच्छा, मिस यूज़ ऑफ मेडिकल, अगर आप कोई मिस यूज़ करता है तो उसको रोकने के लिए भी वो पूरा दिया हुआ है कि एक जी misuse of medical facility under this policy by any means by an effect of obtaining financial advantage of misstatement, misrepresentation of facts, false personification, altering, और ये सारा उसके मिसकंडक्ट होगी एम्प्लॉय के खिलाफ, ये सारा प्रोसेस दिया हुआ है। यूज़ ऑफ एन एच, अच्छा एन एच एंड एम पी के एम्प्लॉयज़ जो हैं वो एम्बुलेंस भी यूज़ कर सकते हैं, उसका भी एक वो पूरा प्रोविज़न रखा हुआ है वेलफेयर के लिए ना, ये सारा के टर्म। अच्छा, register for medical matters, following register shall be, अच्छा रजिस्टर्स बनाए जाएंगे medical establishment branch R M O which will be insured D I G S B, ये रजिस्टर बनेगा। अच्छा, inspection of panel hospital, panel hospital की इंस्पेक्शन भी की जाएगी, ठीक है जी। अच्छा, पांचवा जो है इसके अंदर medical checkups and medical boards, initial medical checkup के लिए भी ये बोर्ड्स के पूरा क्राइटेरिया दिया हुआ है। एनुअल मेडिकल चेकअप का भी ये बोर्ड का पूरा क्राइटेरिया दिया हुआ है। N H and M P medical board, ये मेडिकल बोर्ड का ये पूरा प्रोसेस दिया हुआ है। अच्छा, constitution of medical board, medical जो बोर्ड होगा उसमें उसके कॉन्स्टिट्यूशन में डी आई जी जो N H and M P chairman होगा, ए आई जी जी एच जो का मेंबर होगा, एक ए आई जी एस्टेब्लिशमेंट मेंबर होगा और सी एम ओ जो होगा, ठीक है। Duties and responsibility R M O and C M O, regional medical officer और चीफ मेडिकल ऑफिसर्स की ये सारी ड्यूटीज़ भी दी हुई हैं। अच्छा, ड्यूटीज़ क्या हैं? वो असिस्ट करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे पॉली मेडिकल अटेंडेंस की, प्रोवाइड करेंगे मेडिकल केयर, मेडिकल केयर देंगे, कॉन्फ्रेंस सेमिनार्स करेंगे, अच्छा कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, सेमिनार्स भी करेंगे एजुकेट करने के लिए, मेडिकल केयर भी देंगे एम्प्लॉयज़ को, टेक्निकल असिस्टेंस भी देंगे हेल्थ कमेटी के अंदर ही, मेडिकल बोर्ड के अंदर भी, वो चेक भी करेंगे, वेरीफाई भी करेंगे, काउंटर साइन भी करेंगे और क्लेम्स भी करेंगे एम्प्लॉयज़ को फैमिली और medical reimbursement N H N B की। वो परफॉर्म करेंगे इनिशियल मेडिकल चेकअप और एम्प्लॉयज़ का एट द टाइम इनिशियल, ठीक है जी। वो क्या एनुअल मेडिकल एग्जामिनेशन और officer B V S sixteen and above and give report. अच्छा, वो एनुअल मेडिकल एग्जामिनेशन भी करेंगे ऑफिसर का। अच्छा, ये बड़ा पॉइंट रखा है, वो एक to carry out annual medical examination, हर साल वो मेडिकल एग्जामिनेशन करेंगे ऑफिसर्स का जो बीपीएस 16 से अबव के हैं, और रिपोर्ट भी जमा कराएंगे। To refer patient to approved specialist and hospital, वो रेफर भी करेंगे पेशेंट को अप्रूव्ड हॉस्पिटल, और ठीक है। To technically examine claims of panel, वो पैनल डॉक्टर्स की जो जो क्लेम होते हैं वो भी स्पेशलिस्ट के भी, ठीक है। वो टेस्ट भी करेंगे employ, physical fitness test, body weight और फिजिकल एफिशिएंसी, ये सारे टेस्ट भी करेंगे। अच्छा, वो एम्प्लॉयज़ का फिजिकल टेस्ट भी लेंगे, बॉडी वेट भी करेंगे और फिजिकल एफिशिएंसी को भी चेक करेंगे। CMO shall be authorise to exercise the power. अच्छा, सीएमओ के पास सिविल सर्जन की पावर होंगी सारी की सारी, to the extent of employees, NH and MP के एम्प्लॉयज़ तक के लिए। Note, in case of change of nomenclature of post mentioned in the policy due to reorganization, the newly created post shall replace the old one and the officer so posted with new designation will exercise power as are vested in the existing power. अच्छा ठीक है जी। Asghar Ali Yousafzai, DIG headquarters National Highway and Motorway Police ने ये मोटरवे की पॉलिसी दी है जिसका नाम है National Highways and Motorway Police NHNMP Policy for Medical Attendance 2018, जो कि गज़ट नोटिफाई हो गई है। अच्छा, तो ये थी मोटरवे की मेडिकल पॉलिसी।